LibreOffice Impress में Presentation को Print करने के मतलिक इस Suppoken Tutorial में आपका खैर मकदम है इस Tutorial में हम Print करने के मुख्तलिफ Options देखेंगे Slides, Handouts, Notes और Outline यहां हम Ubuntu Linux Version 10.04 और LibreOffice Suite Version 3.3.4 का इस्तेमाल कर रहे हैं कभी कभी आपको अपनी Presentation की Hard Copy प्रिंट करनी होती हैं मिसाल के तौर पर हो सकता है आप अपनी Presentation की Copy अपने नाजरीन को देना चाते हैं लहाज़ा पहले हम अपनी Presentation Sample Impress पर Double Click करके इसे खोलते हैं Slides प्रिंट करने के लिए File और Print पर क्लिक करें या फिर Ctrl और P बटन साथ में दबा सकते हैं General और Options टैब्स में तर्तीबा जानने के लिए Libre Office Writer के दस्तावेजात को देखने और Print करने वाले टिटोरियल को देखें General टैब्स में Print के अंदर Document फील्ड में हम कई Options देखते हैं जो खास तोर पर Impress में मौझूद हैं ये Options हमें मतलूबा Format में अपनी Slides प्रिंट करने की सहुलत देते हैं Slides, Handouts, Notes और Outline हम Slides Option का इंतखाब करते हैं अब Libre Office Impress टैब पर क्लिक करते हैं यहां आप Slides के हिस्से का, Color का और Size का इंतखाब कर सकते हैं जिसको प्रिंट करना चाहते हैं Contents के तहत Slide Name, Date and Time और Hidden Pages का इंतखाब करते हैं जैसा कि Text बताता है, यह Slides का नाम, वक्त और तारीख बताता है और अगर कोई छुपे हुए सफात हैं, तो इन्हें प्रिंट करेगा Color में हम Green Scale का इंतखाब करते हैं जैसा कि Text बताता है, दीगर Options Slides को इसके असल रंग में या Black and White में प्रिंट करेंगे Size में हम Fit to Printable Page मुंतखब करते हैं आप दूसरे Options को Libre Office Impress Tab में खुद से देख सकते हैं जिस मकसद से आप Print लेना चाहते हैं, इसके लिहाज से Page Layout Tab में कई Options मौजूद हैं मसलन Print Out के एक ही पेज में आपको कुछ Slides चाहिए लिहाज आप Pages पर Sheet इंतखाब करें Default तोर पर ये एक पेज में एक Slides प्रिंट करता है ये पेज का एक छोटा Preview है Drop Down Arrow पर क्लिक करें और एक पेज पर कितने स्लाइड प्रिंट करना है इसे मुंतखब करें अगर हम दो का इंतखाब करते हैं तो Preview में हम दो पेज देख सकते हैं अगर हम 6 का इंतखाब करते हैं तो Preview में हम 6 पेज देख सकते हैं Draw a Border Around Each पेज आप्शन को हम मुंतखब करते हैं ये प्रिंट करते हैं वक्त हर पेज पर एक सियाह बॉर्डर बनाता है ये पेज को पुरकशिश बनाता है दूसरा आप्शन है ब्रोशर ये स्लाइड को किताब के तौर पर प्रिंट करने की सहुलत देता है जो बाइंडिंग के लिए आसान हो फिलहाल इस आप्शन को हम मुंतखब नहीं करेंगे आप खुद इसको बाद में देख लीजिए इस बात का ख्याल रखें कि आप्शन टैब में तमाम चेक बॉक्स अंचेक्ड है ये चेक बॉक्स खुसूसी मकासिद के लिए है जिनका खुलासा हम इस टिटोरियल में नहीं करेंगे अब प्रिंट बटन पर क्लिक करें अगर प्रिंटर सही तरीके से मर्बूत है तो प्रिंटर प्रिंट करना शुरू करेगा अब हैंट आउट्स आप्शन के बारे में सीखते हैं फाइल और प्रिंट पर क्लिक करें और जनरल टैब में प्रिंट के अंदर डॉक्मेंट फील्ड में हैंड आउट का इंतखाब करें डिफाल्ट तोर पर एक पेज पर चार स्लाइड्स होते हैं और डिफाल्ट पोजिशन बाएं से दाएं और तर्तीब उपर से नीचे होती है इस प्रिजन्टेशन के लिए इसे ऐसे ही रखें लिब्रे आउफिस इंप्रेस टैब में आप देखेंगे कि साइज ऑप्शन्स गैर फाल है इसकी वज़ा ये है कि प्रिंट का साइज सफे में कितनी स्लाइड्स है और सफे के साइज की बिना पर मुकरर होता है अब प्रिंट बटन पर क्लिक करें अगर प्रिंटर सही तरीके से मरबूत है तो प्रिंटर प्रिंट करना शुरू करेगा चलिए पहली स्लाइड पर जाकर Notes टैब पर क्लिक करें यहां Note में हम टाइप करेंगे This is a Sample Note अपनी स्लाइड के लिए टाइप किये हुए Note प्रिंट करने के लिए File और Print पर क्लिक करें General टैब में Print के अंदर Document फील्ड में Notes आप्शन का इंतखाब करें बाएं तरफ Preview पेज को देखें यह स्लाइड के नीचे टाइप किये हुए Note दिखाएगा अब Libre Office Impress टैब पर क्लिक करें Note करें कि जब हम Notes प्रिंट करते हैं इसके लिए Size Options दस्तियाब नहीं है अब Print के बटन पर क्लिक करें अगर प्रिंटर सही तरीके से मरबूत है तो प्रिंट करना शुरू करेंगा आखिर में प्रिजन्टेशन देते वक्त फौरी हवाला के लिए Slides की Outline को प्रिंट करने के लिए फाइल पर और Print पर क्लिक करें जनरल टैब में Print के अंदर Document फील्ड में Outline आप्शन का इंदखाब करें बाएं तरफ Preview पेज को देखें ये स्लाइड की Outline या तरतीब स्लाइड के उन्वानात और जेली नुकात के साथ बताता है अब Libre Office Impress टैब पर क्लिक करें फिर से Note करें कि जब हम Outline प्रिंट करते हैं इसके लिए Size Options दस्तियाब नहीं है अब Print के बटन पर क्लिक करें अगर प्रिंटर सही तरीके से मरबूत है तो प्रिंट करना शुरू करेगा इसी के साथ हम प्रिंटिंग के बारे में इस टिटोरियल के एक्तिताम पर आप पहुँचे हैं इस टिटोरियल में हमने सीखा Slides, Handouts, Notes और Outline अब आपके लिए एक मश्क है एक नई प्रिंटिशन बनाएं सिर्फ दूसरी स्लाइड प्रिंट करें पहली चार Slides को बतोर हैंड आउट प्रिंट करें दी गई लिंक पर मौझुदा वीडियो देखें ये सुपोकुन टिटोरियल प्रोजेक्ट का खुलासा है अगर आपके पास अच्छी बैंड विडिट नहीं है तो आप इसे डाउनलोड करके देख सकते हैं सुपोकुन टिटोरियल प्रोजेक्ट टीम सुपोकुन टिटोरियल के जरिये वर्क्शोप्स का इनाकाद करती है और आउनलाइन इमतहान में कामियाब होने वालों को सनद देती है मजीद मालूमात के लिए contact at spoken-tutorial.org पर राब्ता कायम करें सुपोकुन टिटोरियल प्रोजेक्ट टॉक्ट अटीचर प्रोजेक्ट का एक हिस्सा है ये हुकुमत हिंद की वजारत बराए इनसानी वसाइलो तरक्की के कौमी तालीमी मिशन बजर्य आईसीटी की मदद से जारी है इस मिशन के बारे में मजीद मालूमात इस सिक्रिप्ट का तरजमा सुनोबर निशात ने किया है और अब मैं वज़ात अहमद आपसे इजाजत लेता हूँ इस सबक में शामिल होने के लिए बहुत शुक्रिया